दिल्ली में काम बेमिसाल और कमाल, वो भी दो दो बार। अरविंद केजरीवाल ने दिल्ली को दो बार फतेह किया और लगे रहो केजरीवाल की धुन दिल्ली की जनता को ऐसी पसंद आई कि उन्होंने दिल्ली को जो है केजरीवाल के नाम लिख दिया। और अब अरविंद केजरीवाल अपने विरोधियों के सामने कामयाबी का एक ऐसा पहाड़ खड़ा कर चुके हैं जो तमाम विपक्षी पार्टियों के लिए कम से कम दिल्ली में भेदना काफ़ी मुश्किल हो गया है। और अब खुद मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल अपनी पार्टी को लेकर पहाड़ की तरफ निकलने वाले हैं। हम बात कर रहे हैं उत्तराखंड की, जहां ऐलान हो गया है कि आम आदमी पार्टी सभी सीटों पर चुनाव लड़ने जा रही है। तो पहाड़ को लेकर क्या कुछ रणनीति होगी, और दिल्ली वालों को तो पहाड़ वैसे भी बहाते बहुत हैं, तो उनकी फ्यूचर प्लानिंग क्या है, किस तरह से अब एक बार फिर से वो दिल्ली से बाहर की राजनीति में कदम रख रहे हैं, इस पर बातचीत करने के लिए खुद दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल हमारे साथ हैं। आपका स्वागत है।
नमस्कार।
अरविंद जी, हम बात करेंगे आपके जो एक्सपेंशन प्लान है आम आदमी पार्टी के, लेकिन उससे पहले क्योंकि दिल्ली और अरविंद केजरीवाल और आम आदमी पार्टी अब एक प्राय बनते जा रहे हैं, तो सबसे पहले हम दिल्ली की बात करना चाहेंगे आपसे। दिल्ली में कोरोना को लेकर बहुत ज़्यादा डर था, वो डर की स्थिति दूर हुई, आपने केंद्र की भी खुलकर मदद मांगी, और आज एक बार फिर जब सेकेंड वेव की बात हो रही है और सीरो सर्वे के जो दूसरे रिजल्ट्स हैं वो आ चुके हैं, तो क्या प्लानिंग है और अब दिल्ली वालों को कितना डरने की ज़रूरत है?
अभी फ़िलहाल दिल्ली में स्थिति काफ़ी कंट्रोल में है। आ, बीच में दो महीने पहले थोड़ी सी स्थिति ख़राब हो गई थी। उस वक्त हम लोगों ने बैठ के काफ़ी डिटेल में प्लानिंग की, कहाँ कहाँ कमियाँ हैं उनको आइडेंटिफाई किया, उन कमियों को दूर करने के लिए सबसे मदद मांगी, सबकी मदद ली और आज मुझे खुशी है कि फ़िलहाल दिल्ली में रिकवरी रेट भी बढ़ रहा है, लोग ठीक हो रहे हैं। पॉजिटिविटी रेट मतलब जो लोग बीमार पड़ रहे हैं उनकी संख्या भी कम हो रही है, एक्टिव केसेस कम हो रहे हैं, मौतें काफ़ी कम हो गई हैं।
जी, जो एक चिंता का विषय था।
बहुत जो चिंता का विषय मेरे लिए सबसे ज़्यादा, लोग बीमार हों ठीक हो जाएं, बीमार हों ठीक हो जाएं तो आ, कोई प्रॉब्लम नहीं, लेकिन मौत नहीं होनी चाहिए। तो उसके ऊपर हमने काफ़ी काम किया। एक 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 मैंने पर्सनली बैठ के एक एक हॉस्पिटल का ऑडिट करवाया कि क्या कमियां हैं। तो अभी फ़िलहाल स्थिति दिल्ली में काफ़ी कंट्रोल में है, अभी चिंता करने की ज़रूरत नहीं है, लेकिन ये वायरस का कोई भरोसा नहीं है, तो सब लोग अपनी अपनी एहतियात बरतते रहना, उसमें कोई कमी मत करना।
सीरो सर्वे का जो पहला नतीजा आया था उसमें तेईस फीसदी लोगों में कहा गया था कि एंटीबॉडीज़ जो हैं वो डेवलप हो गई हैं। अभी जो दूसरा सीरो सर्वे है उसके नतीजे क्या कहते हैं?
लगभग 29% है।
29% हैं।
तो इसका मतलब जिन लोगों को पता नहीं है सीरियस सर्वे क्या होता है, मैं उनको बता दूं कि उनतीस प्रतिशत लोग दिल्ली के ऐसे हैं, जब हमने सैंपल टेस्टिंग की तो ये निकल के आया कि दिल्ली में उनतीस प्रतिशत लोगों को कोरोना हो चुका है और वो अपने आप ठीक हो चुके हैं, वो पता भी नहीं चला उन लोगों को। तो एक तरह से अगर दो करोड़ जनसंख्या माने दिल्ली की तो लगभग साठ लाख लोगों को कोरोना होके वो ठीक हो चुके हैं।
अरविंद जी, दिल्ली में एक तरफ स्थिति थी जब बिल्कुल पैनिक की सिचुएशन हो गई थी, अस्पताल में बेड किसको मिले किसको ना मिले, इसको लेकर घमासान शुरू हो गया था। एक वक्त लग रहा था कि मामला जो है हाथ से निकल रहा है और राजनीति भी जमकर हो रही है, लेकिन उसके बाद हमने एक बदले हुए अरविंद केजरीवाल को देखा जो दिल्ली के लिए कुछ भी कर गुजरने को तैयार था, किसी से मदद मांगनी है, कोई झिझक नहीं है, कोई संकोच नहीं है। और फिर किस तरह से आपने वो दिल्ली मॉडल तैयार किया जो अब अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर अपनी पहचान बना रहा है?
देखिए, मैंने हमेशा ये कहा है कि दो चीज़ें, एक तो कि दिल्ली के लोगों ने हमारे ऊपर विश्वास किया और इतना भारी बहुमत दिया। दिल्ली के लोगों के लिए मेरे को किसी के पास भी जाके गिड़गिड़ाना पड़ेगा, मैं उसके पैर भी पकड़ लूँगा दिल्ली के लोगों के वेलफेयर के लिए, उनकी सुरक्षा के लिए। कोरोना की स्थिति जब थोड़ी सी ख़राब हो गई थी दिल्ली के अंदर, तो मैंने ये रियलाइज़ किया कि अकेले के बस की बात नहीं है ये, अकेले दिल्ली सरकार नहीं कर सकती, इसमें कई मदद, कई लोगों की मदद की ज़रूरत है। जैसे एक वक्त में ऑक्सीजन सिलेंडर कम पड़ गए, अब अचानक तो आएंगे नहीं, हमने केंद्र से मदद मांगी, केंद्र ने दे दिए। शुरू शुरू में पीपी किट नहीं थे, हमने केंद्र से मदद मांगी, उन्होंने दे दिए। हमारे पास हॉस्पिटल में जब बेड्स पड़ खाली कम पड़ गए तो मैंने सारे प्राइवेट हॉस्पिटल्स को बुलाया और उनको कॉन्फिडेंस मिले कि हमने कहा भाई चालीस चालीस परसेंट बेड आपके रिजर्व कर रहे हैं, आप इसमें सहयोग चाहिए आप लोगों का। क्योंकि मैंने सुना था कि कुछ सिटीज़ के अंदर प्राइवेट हॉस्पिटल वाले ताला लगा के और भाग गए थे कि हमें कोरोना, तो हम नहीं चाहते थे कि प्राइवेट हॉस्पिटल्स वाले नाराज़ हों। हमने होटल लॉबी को बुलाया, होटल्स को कहा भी आपके होटल्स को हम हॉस्पिटल में कन्वर्ट कर रहे हैं। तो हर तरफ से हमने मदद ली और मुझे आज बेहद खुशी है कि ये दिल्ली मॉडल जो है इसकी पूरी दुनिया के अंदर चर्चा हो रही है, ये केस स्टडी बन गया पूरी दुनिया के लिए।
अब अगर हम बात करें, एक दूसरा जो दिल्ली वालों के लिए एक सवाल है और जो पूरे देश में एक बहस का विषय बना हुआ है, वो स्कूल्स ओपनिंग को लेकर। आपकी सरकार एजुकेशन को लेकर बहुत ज़्यादा संजीदा रही है, उसको लेकर अप्रिसिएशन भी हुआ है। आपका क्या व्यू पॉइंट है, मैं इस पर जानना चाहूँगी।
देखिए, बच्चों की ज़िंदगी बहुत इम्पोर्टेंट है, बच्चों की सेहत बहुत इम्पोर्टेंट है, उसके साथ कोई कॉम्प्रोमाइज़ नहीं हो सकता, उसके साथ कोई रिस्क नहीं लिया जा सकता।
हम्म,
तो मैं पूरी दुनिया के अंदर जो दूसरे देशों के एक्सपीरियंस है वो मैं पढ़ता रहता हूँ बहुत क्लोजली।
हम्म,
इज़राइल ने स्कूल खोले, उनका एक्सपीरियंस बहुत ख़राब हुआ।
हम्म, जी।
मई के एंड में इज़राइल में केसेस बहुत कम हो गए थे, तो उनको लगा अब ठीक हो गया कोरोना और उन्होंने स्कूल खोल दिए। अब बच्चे जो होते हैं वो तो शरारती होते हैं, घर से तो मास्क पहना के मम्मी भेजती है, बाहर निकलते ही बस में बैठते ही मास्क उतर जाता है, कोई सोशल डिस्टेंसिंग नहीं, एक दूसरे को गले भी लगते हैं और एक दूसरे को कोई उसमें तो तो एक ही स्कूल के अंदर मैंने देखा डेढ़ सौ बच्चों को एक साथ कोरोना वहाँ पे इसराइल में हो गया। फिर इसराइल ने स्कूल बंद कर दिए। मैं पूरी तरह से आश्वस्त हुए बिना हम स्कूल नहीं खोलेंगे।
तो उसका ऑप्शन किस तरह से पढ़ाई, क्या पूरा साल एकेडमिक ईयर अब
अभी चल रही है। मैं समझ सकता हूँ कि ऑनलाइन क्लासेस जो हैं वो सब्सटीट्यूट तो नहीं हो सकती क्लासेस का।
क्योंकि ऑनलाइन क्लासेस की, लेकिन प्राइवेट स्कूल में फिर भी कुछ पढ़ाई हो रही है, ऑनलाइन क्लासेस उतने बड़े पैमाने पर।
सरकारी में भी चल रही है, सरकारी में हाँ, एक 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 बच्चे को दिल्ली सरकार ने कांटेक्ट किया है, उनके वेयर अबाउट्स ट्रेस किए हैं, एक एक बच्चे की वो प्लानिंग की गई है कि किसके पास इक्विपमेंट है, किसके पास नहीं है।
हम्म, हम्म,
और जिन जिन लोगों के पास थोड़ी सी कमी है ऑनलाइन में आने की, उनके लिए फिर फिज़िकल नोट्स तैयार कर दिए जाते हैं, वो स्कूल भेज के किसी को मंगवा लेते हैं। तो हमारी तरफ से जितनी पॉसिबिलिटी हो रही है सरकारी स्कूलों में भी सुविधा प्रोवाइड कर रहे हैं।
दिल्ली की हम बात कर रहे हैं, दिल्ली की बातों पर दोबारा लौटेंगे, लेकिन दिल्ली से ही पूरे देश की राजनीति जो है वो गवर्न होती है और अब गोवा और पंजाब के बाद अरविंद केजरीवाल पहाड़ों की तरफ निकल रहे हैं। वो कहाँ से वो सोच आई और उत्तराखंड ही क्यों आपने आइडेंटिफाई किया?
एक्चुअली हुआ क्या कि पिछले दो ढाई महीने से दिल्ली में उत्तराखंड के बहुत लोग रहते हैं, बहुत लोग, और दिल्ली के विकास में उत्तराखंड के लोगों ने काफ़ी योगदान दिया है।
हम्म, हाँ बिल्कुल।
दो ढाई महीने में उत्तराखंड, दिल्ली में रहने वाले उत्तराखंड के कई लोग मेरे पास आए और जैसे एक व्यक्ति आया अपने पूरे गली मोहल्ले को लेके और उसने कहा मेरी बेटी सरकारी स्कूल में पढ़ती है और 93% नंबर आए हैं उसके, और बोला मैं तो सोच भी नहीं सकता था, मैं उसे डॉक्टर बनाना चाहता हूँ, लेकिन मैं सोच भी नहीं सकता था कि सरकारी स्कूल में पढ़ने वाली मेरी बेटी कभी इतने अच्छे नंबर लाएगी। कहता है अब डॉक्टर बनेगी वो। तो उन्होंने कहा कि जी हमारे उत्तराखंड में सिचुएशन बहुत ख़राब है, आम आदमी पार्टी को उत्तराखंड भी आना चाहिए। तो मैंने कहा भाई हमारी तो छोटी सी पार्टी है, उत्तराखंड में क्या कैसे होगा, क्या लोग चाहते हैं? उन्होंने कहा जी बिल्कुल चाहते हैं। उत्तराखंड से, दिल्ली से लोग वापस जब अपने उत्तराखंड में छठ छुट्टियों में वापस जाते हैं, और अभी कोरोना के टाइम में तो काफ़ी गए वापस आए, गए वापस आए, तो चर्चा खूब है उत्तराखंड के अंदर दिल्ली मॉडल की। तो आप, तो फिर हमने सर्वे कराया उत्तराखंड में, तो हमने पूछा भाई क्या आम आदमी पार्टी को उत्तराखंड में चुनाव लड़ने चाहिए? तो 62% लोगों ने कहा कि चुनाव लड़ने चाहिए, which was very encouraging. तब पार्टी ने तय किया कि उत्तराखंड में चुनाव लड़ेंगे।
अरविंद जी, लोग चाहते हैं, समझ में आता है, लेकिन राजनीति जो है काडर और एक पूरे नेटवर्क, नेताओं, उनके बगैर नहीं होती है। पसंद करना, चाहना और ग्राउंड पे जाकर चुनाव जीतना दोनों अलग चीज़ें हैं। और अब एक लंबा अरसा राजनीति में आम आदमी पार्टी को और आपको हो गया है, ये बात वाजिब है। तो बिना ऐसे रिनाउंड चेहरे, बिना ऐसे काडर के कितना मुश्किल होगा इस चुनौती?
2013 में दिल्ली में जो सिचुएशन थी, जब हमने नई नई पार्टी बनाई थी, उत्तराखंड में आज वही सिचुएशन है।
हम्म, हम्म।
2013 में दिल्ली की जनता चाहती थी कि चुनाव लड़े, हमारे पास तो कार्डर भी नहीं था, हमारे पास तो पैसे भी नहीं थे, हमारे पास तो कुछ भी नहीं था।
मुझे लगता है कि किसी भी चुनाव में सबसे इम्पोर्टेंट होता है होप, आशा, उम्मीद। अगर लोगों को किसी पार्टी से उम्मीद हो जाए फिर लोग काडर बन जाते हैं।
नहीं, लेकिन 2013 में आपके पास अन्ना आंदोलन का एक पूरा वेव भी था, उसको भी हम डिनाई नहीं कर सकते हैं।
जनता घर घर, मैं आ रहा हूँ उस पर, मैं आ रहा हूँ उस पर।
हम्म,
तो उम्मीद इम्पॉर्टेंट होती है। तो 2013 में लोगों को क्या उम्मीद थी? हमारी गवर्नेंस तो देखी नहीं थी लोगों ने। लोगों को उम्मीद थी यार ये लड़के बड़े अच्छे हैं, देशभक्त हैं, ईमानदार हैं और देश के लिए कुछ कर गुजरना चाहते हैं। बस यही तो था। आंदोलन हुआ था, आंदोलन से निकले थे हम लोग। आज लोगों ने हमारे पाँच साल की गवर्नेंस को देखा है। उत्तराखंड के लोगों ने दिल्ली मॉडल को देखा है। उत्तराखंड के लोगों ने देखा है कि किस तरह से जैसे वहाँ पे एक डंडी खंडी की एक प्रथा है उत्तराखंड के अंदर, जिसमें गांव में, पहाड़ों में खासकर अगर कोई बीमार हो जाता है तो वहाँ कोई अस्पताल नहीं है और वो खाट खटिया पे उसको डाल के और फिर दूर तक पैदल चल के लेके जाते हैं।
जी।
वहाँ क्लिनिक क्यों नहीं बन सकता? जैसे दिल्ली में मोहल्ला क्लिनिक बना, वहाँ गांव क्लिनिक क्यों नहीं बन सकता? हर बस्ती के अंदर, हर गांव के अंदर क्लिनिक क्यों नहीं बन सकता? बन सकता है। वहाँ पे सरकारी स्कूल अच्छे क्यों नहीं हो सकते? हो सकते हैं। तो उत्तराखंड के लोगों के मन में भी एक उम्मीद जागी है। काडर जिसकी बात कही, ज़रूरत है काडर की, मैं मानता हूँ, वो काडर उत्तराखंड की जनता बनेगी।
बिल्कुल।
जनता जो है वो केजरीवाल को जिताने के लिए, आम आदमी पार्टी को जिताने के लिए साथ नहीं आएगी। तो जैसे उत्तराखंड पहले उत्तर प्रदेश का हिस्सा था, तो उसमें उत्तराखंड के साथ एक सौतेला व्यवहार होता था, उसकी तरफ कोई ध्यान नहीं दिया जाता था। तो उत्तराखंड के लोगों ने संघर्ष करके और त्याग करके उत्तराखंड, अलग उत्तराखंड की मांग उठाई और 2000 में अलग उत्तराखंड बना। लेकिन 2000 से लेके आज तक देवभूमि के लोगों को मिला क्या? सबसे पहले बीजेपी की सरकार आई, फिर कांग्रेस की सरकार आई, फिर बीजेपी की सरकार आई, फिर कांग्रेस की सरकार आई और अब बीजेपी की सरकार है। ऑल्टरनेट चल रहा है, बड़ी अच्छी सेटिंग है। पाँच साल तुम लूटो, फिर पाँच साल हम लूटेंगे, फिर पाँच साल तुम लूटो, फिर पाँच साल हम, बिल्कुल ऑल्टरनेट चल रहा है देवभूमि के अंदर। लोगों को क्या मिला? लोगों को तो स्कूल नहीं मिले, लोगों को तो अस्पताल नहीं मिला, लोगों को तो सड़कें नहीं मिली, लोगों को तो नौकरियां नहीं मिली। तो अब लोगों को विकास चाहिए। पहले दिल्ली के अंदर भी ये स्थिति थी, एक बार तुम, एक बार हम, एक बार तुम, एक बार हम। अब लोगों को एक उम्मीद अगर मिली है तो मैं समझता हूँ कि लोग आम आदमी पार्टी को मौका देंगे।
आम आदमी पार्टी की अगर हम बात करें, सुर्खियां भी खूब बटोरी, काम की वाहवाही सिर्फ देश में ही नहीं अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर भी होती है। लेकिन फिर क्या कमी रह जाती है कि जब आप विपक्षी पार्टी या विपक्ष के नेता की बात करते हैं, वाहवाही, तारीफ, जनता का साथ, अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर पहचान होने के बावजूद भी वो एक प्रमुख विपक्षी पार्टी क्यों नहीं बन पाती है?
राष्ट्रीय स्तर की आप बात करें, राष्ट्रीय स्तर पे अगर आज देश की सिचुएशन देखें तो एक बहुत बड़ा वैक्यूम है, पक्ष और विपक्ष दोनों का।
हाँ, राष्ट्रीय स्तर की। बिल्कुल।
विपक्ष का इसलिए कि कांग्रेस तो ख़त्म हो चुकी है। कांग्रेस हर जगह लोग कांग्रेस की सरकार बनाते हैं और कांग्रेस वाले सारे जाके बीजेपी में मर्ज हो जाते हैं। पहले गोवा में लोगों ने कांग्रेस की सरकार बनाई, वो बीजेपी में शामिल हो गए, वहाँ उन्होंने बीजेपी की सरकार बना दी। कर्नाटक में भी हुआ, मध्य प्रदेश में भी हुआ, अब राजस्थान में भी होने वाला था। उत्तराखंड के अंदर भी चौदह कांग्रेस वाले जाके इनके नेता बीजेपी में शामिल हो गए। तो कांग्रेस तो ख़त्म है। तो कांग्रेस अगर ख़त्म है तो बीजेपी को कुछ करने की ज़रूरत ही नहीं है। तो, तो राष्ट्रीय स्तर के ऊपर अगर आप अभी देखें, जैसे राजस्थान में जो हुआ, जब हमारे देश की सीमाओं के ऊपर चाइना से इतनी टेंशन चल रही है, जब पूरे देश में कोरोना की महामारी चल रही है, ऐसे देश, ऐसे समय में तो सारी पार्टियों को एक होके भारतीय बन के चाइना के साथ संघर्ष करना चाहिए और कोरोना के साथ लड़ाई लड़नी चाहिए। और ये क्या कर रहे हैं? एक पार्टी सरकार गिरा रही है, दूसरी सरकार बचा रही है। एक पार्टी एमएलए बेच रही है, दूसरे एमएलए खरीद रही है। इतनी कठिन परिस्थिति के अंदर देश कौन बचाएगा फिर? देश की चिंता कौन करेगा फिर? बॉर्डर के ऊपर देश की सुरक्षा कौन करेगा? ये लोग पूछ रहे हैं। तो ना बीजेपी को चिंता नजर आती, ना कांग्रेस को चिंता नजर आती। तो एक बहुत बड़ा वैक्यूम राष्ट्रीय स्तर के ऊपर है। आम आदमी पार्टी बहुत छोटी पार्टी है,
पर सपने बड़े हैं।
लेकिन आम आदमी पार्टी का काम जो है वो पूरे देश के लोग देख रहे हैं। तो लोगों के दिल में तो बसती है, लेकिन संगठन के तौर पे आम आदमी पार्टी बड़ी छोटी है। राष्ट्रीय स्तर के ऊपर आने वाले समय में इस वैक्यूम को कौन भरेगा, ये तो समय बताएगा।
लेकिन बीच बीच में ऐसा लगता है कि अरविंद केजरीवाल उस वैक्यूम को भरने की कोशिश करते हैं, फिर थोड़ा पीछे हट जाते हैं। जब छत्रप जो हैं, क्षेत्रीय पार्टियां जो हैं, उनके साथ जुड़ते हैं, मुलाकातें भी होती हैं, लेकिन फिर थोड़ा पीछे हट जाते हैं। क्या अभी क्लैरिटी?
देश की चिंता तो सबको है।
हम्म
अगर दिल्ली के स्कूल अच्छे हो सकते हैं तो क्या पूरे देश के स्कूल अच्छे नहीं होने चाहिए? अगर दिल्ली के अस्पताल अच्छे हो सकते हैं तो क्या पूरे देश के अस्पताल अच्छे नहीं होने चाहिए? अभी आपसे बात हो रही थी, दिल्ली के अंदर 24 घंटे बिजली आने लगी है और हमारी 2015 में सरकार बनी थी।
हम्म
2014 की गर्मियाँ मुझे याद हैं। हमारी सरकार बनने के पहले वाली गर्मियाँ सात-सात घंटे के पावर कट दिल्ली में लगते थे। पाँच साल के अंदर दिल्ली में 24 घंटे बिजली की व्यवस्था कर दी, फ्री में बिजली मिलती है अब लोगों को।
हम्म।
क्या देश के अन्य हिस्सों में नहीं होनी चाहिए? तो अगर देश के लोग ये सपना देखते हैं तो क्या बुरा से देखते हैं कि हमें भी अच्छी राजनीति चाहिए।
तो अरविंद केजरीवाल भी ये सपना देखते हैं कि धीरे धीरे देश का जो वैक्यूम है उसको खुद फिल करें।
अब बीजेपी और कांग्रेस, हम देश, हम देश के बारे में सोचते हैं, जनता फिल करेगी। केजरीवाल बहुत छोटा है, अरविंद केजरीवाल की कोई औकात नहीं है। आम आदमी पार्टी बहुत छोटी है, जनता पे भरोसा है। आम आदमी पार्टी 2013 में जीती थी दिल्ली के अंदर। दुनिया के इतिहास में कभी नहीं हुआ कि एक नई पार्टी बनी और एक साल के अंदर सड़सठ सीट आ जाए।
पहली बार हुआ। किस वजह से हुआ? हमारी वजह से नहीं हुआ, दिल्ली के लोगों ने करिश्मा करके दिखाया। अब उत्तराखंड के लोग करिश्मा करके दिखाएंगे, देवभूमि के लोग करिश्मा करके दिखाएंगे।
तो देश के लोगों का प्यार मिले उसके लिए क्या योजना है? क्योंकि जहाँ जहाँ कांग्रेस वर्सेस बीजेपी है वहाँ हमने देखा है कि आप धीरे धीरे ही वहाँ आप की पार्टी जो है वो एक विकल्प के तौर पर उभर रही है।
हमारा एफर्ट होता है कि दिल्ली के मॉडल को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुंचाया जाए। दिल्ली का मॉडल क्या है? दिल्ली का मॉडल ने एक उम्मीद दी है कि यार हो तो सकता है।
हम्म, हम्म,
सत्तर साल से जानबूझ के हम लोगों को गरीब रखा गया, सत्तर साल से जानबूझ के हम लोगों को अशिक्षित रखा गया, सत्तर साल से जानबूझ के हमारे स्कूल और अस्पताल खराब रखे गए। ये हो तो सकता है। अगर आम आदमी पार्टी दिल्ली में पाँच साल में कर सकती है तो हमारी बीजेपी और कांग्रेस वालों ने क्यों नहीं किया? तो ये सपना देश के लोग देख रहे हैं अब। तो जैसे जैसे दिल्ली मॉडल का प्रचार हो रहा है, जैसे जैसे पूरे देश के अंदर दिल्ली मॉडल का पता चल रहा है, लोग खुद ब खुद सामने आएंगे, तो लोग खुद ब खुद चुनाव लड़ेंगे, लोग चुनाव लड़वाएंगे, चुनाव आंदोलन बनेंगे।
तो चुनाव आंदोलन तो बनेंगे, लेकिन क्या देश के इस वैक्यूम को फिल करने के लिए आम आदमी पार्टी राज्यों के स्तर पर जो क्षेत्रीय पार्टियां हैं उनके साथ भी हाथ मिलाकर इस विकल्प की तरफ विचार करेगी?
ये छोटी चीज़ें हैं, गठबंधन, ये फलाना ढिमका। इम्पॉर्टेंट है देश को बदलना। और मैं
नहीं, जब सामने वाली लड़ाई बड़ी हो, बड़ी पार्टियों से हो, ठहरी हुई पार्टियों से हो।
मैं सहमत हूँ आपसे। मेरा ये कहना है कि कहाँ क्या होगा, कैसे होगा, कुछ भी कह पाना इम्पॉसिबल है। एक ही चीज़ इम्पॉर्टेंट है, लोगों के मन के अंदर ये आशा धीरे धीरे बढ़ने लगी है और बढ़नी चाहिए कि यार हो तो सकता है, अगर दिल्ली में हो सकता है तो पूरे देश में हो सकता है।
हम्म,
आम आदमी पार्टी का केवल एक ही है कि पूरे देश के अंदर ये आशा तैयार करना, उसके बाद लोग तय करेंगे, जहाँ जहाँ लोग हमें जिम्मेदारी देंगे हम उस जिम्मेदारी को पूरा करेंगे।
हम्म, कोरोना काल में जिस तरह से आपके वॉलंटियर्स जो हैं देश भर में लोगों के ऑक्सीजन लेवल मापने का काम कर रहे हैं,
बहुत अच्छे एक्सपीरियंस मिल रहा है। पता है, कल जैसे आ, मैं हमने दो तीन जगह पायलट बेसिस पे शुरू किए।
हाँ,
एक घर में जाते हैं, आसपास के सारे घर के लोग इकट्ठे हो जाते हैं, पूरी कॉलोनी इकट्ठी हो जाती है, मेरा भी नापो, मेरा भी नापो, मेरा भी नापो।
हम्म,
जो काम सरकारें नहीं कर पा रही, हमारे वॉलंटियर्स करके दिखा रहे हैं, शानदार काम कर रहे हैं।
हम्म, और इस बहाने आम आदमी पार्टी घर घर में भी घुस रही है पूरे देश में।
हर घर में जाके हम चेकिंग कर रहे हैं।
हाँ, मतलब चेकिंग की चेकिंग हो रही है और आम आदमी पार्टी हम्म, हम्म,
राजनीति, यही तो अच्छी राजनीति है। अच्छी राजनीति क्या है कि हम लोगों के स्वास्थ्य की चिंता करें, हम लोगों की शिक्षा की चिंता करें। लोग अगर जैसे दिल्ली के अंदर कोरोना काल में आपने इतना शानदार काम देखा होगा,
हम्म,
पहले जो हमारे वॉलंटियर्स सोशल मीडिया पे एक दूसरे से बीजेपी, कांग्रेस, आम आदमी पार्टी वाले कुत्ते बिल्लियों की तरह लड़ा करते थे,
हम्म,
कोरोना काल में मैंने सबको बोल दिया, मैंने कहा कोई राजनीति नहीं होगी, राजनीति को घर छोड़ के आओ, सारे मिलके काम करेंगे।
हम्म।
कोई अगर दिल्ली में भूखा नहीं सोना चाहिए, क्योंकि बड़ी दिक्कत हो गई थी लोगों को, कोई बीमार पड़े तो उसकी मदद करनी है।
हम्म। जी।
तो हो क्या रहा था कि कांग्रेस वाला अगर कोई कहता था कि भाई ये बीमार है, तो आम आदमी पार्टी वाले सामने आ जाते थे, बीजेपी वाले सामने आ जाते, सब एक दूसरे की मदद कर रहे थे।
हम्म। हम्म।
इतना अच्छा माहौल बन गया था। हमें इसी तरह से देश को आगे बढ़ाना है।
तो अब उत्तराखंड में किस तरह से आप, के उत्तराखंड के लोग जो हैं वो आपके साथ जुड़ें, साथ आएं, उसके लिए क्या मॉडल है? दिल्ली मॉडल की तो चर्चा है, उसके लिए क्या मॉडल है?
अब इसकी सारी आने वाले समय में इसकी सारी रूपरेखा तैयार करेंगे, लोगों के साथ चर्चा करेंगे, उत्तराखंड के एक करोड़ लोगों के साथ उत्तराखंड का मॉडल तैयार करेंगे।
हम्म। हम्म। हम्म।
जैसे दिल्ली मॉडल है, ऐसे उत्तराखंड मॉडल होगा, जिसकी चर्चा पूरे विश्व में होगी।
तो प्लानिंग शुरू हो गई है उसकी?
बिल्कुल प्लानिंग शुरू हो गई है, सबके साथ मिलके करेंगे। कोई भी मॉडल तब तक सक्सेसफुल नहीं हो सकता जब तक जनता उसमें पार्टिसिपेट ना करे।
हम्म।
तो देवभूमि के एक करोड़ लोगों के साथ मिलके एक देवभूमि मॉडल तैयार किया जाएगा।
और देवभूमि की जो सबसे बड़ी दिक्कत है पलायन और रोजगार, उसके लिए क्या आपकी सोच है?
हम्म।
क्योंकि दिल्ली में भी अभी आपने रोजगार बाजार और इस तरह की योजनाएं शुरू की हैं।
वो लोकल लेवल पे बना, लोकल लेवल पे बनाना पड़ेगा। मैं समझता हूँ कि देवभूमि को भगवान ने सब कुछ दिया है, खूबसूरत पहाड़ दिए हैं, खूबसूरत जंगल दिए हैं, खूबसूरत नदियाँ दी हैं, जड़ी बूटियाँ दी हैं।
हम्म, हम्म,
भगवान ने देने में कोई कसर नहीं छोड़ी, लेकिन नेताओं ने कोई उसको बर्बाद करने में कोई कसर नहीं छोड़ी।
हम्म, हम्म।
तो नेताओं के चंगुल से देवभूमि को बाहर निकाल के देवभूमि के लोगों के साथ मिलके उसका विकास करना है, और उसमें जॉब्स भी क्रिएट होंगे। आप देखना, लोग खुद अपने जॉब्स क्रिएट करेंगे।
तो अब हम दिल्ली के मुख्यमंत्री को पहाड़ों पर ज़्यादा देखेंगे क्या?
हर जगह देखेंगे, जो मेरी जिम्मेदारियां हैं, चाहे इधर दिल्ली की जो जिम्मेदारियां हैं वो भी पूरा करेंगे, आम आदमी पार्टी के चुनाव की जिम्मेदारी देवभूमि में जो भी होगी वो भी पूरा करेंगे, सब जिम्मेदारियां पूरी करेंगे।
चलिए, तो अरविंद केजरीवाल अभी बहुत ज़्यादा कुछ जो है खुलकर अपने प्लानिंग को नहीं बता रहे हैं, लेकिन ये ऐलान कर दिया है कि चुनावी शंखनाद जो है वो उन्होंने फूंक दिया है और सत्तर तमाम सीटों पर जो है वो मुकाबले में उतरेगी आम आदमी पार्टी और कैडर और योजना भी तैयार होगी। अरविंद जी, एक सवाल जो है आज सब दिल्ली वाले पूछना चाह रहे हैं, तो क्योंकि मैं आज आपसे इस वक्त बैठी हूँ तो इसलिए पूछ ही लेती हूँ कि दिल्ली बार बार क्यों डूबती है?
ये मैं आपको बता दूं थोड़ा सा डिटेल में।
हम्म।
जब हमारी सरकार 2015 में बनी थी तो बहुत बुरा हाल था पूरा ड्रेनेज का। दो तीन साल काम करके हमने इसको सही किया।
हम्म।
पिछले तीन साल से अगर आप उठा के देखें, दिल्ली नहीं डूब रही थी, दिल्ली में स्थिति काफ़ी काबू में थी।
इस साल कोरोना के, दिल्ली के नालों की सफाई लगभग मार्च में शुरू हो जाती है।
हम्म
इस साल कोरोना की वजह से और लॉकडाउन की वजह से समय पे सफाई नहीं हो पाई नालों की, वो मैं कमी मानता हूँ।
हम्म हम्म
तो इस वजह से जून में जब लॉकडाउन खुला तो अचानक वॉर फुटिंग पे की, उसमें कमियां हैं जगह जगह।
हम्म हम्म
इसमें भी मेरा ये कहना था, कुछ नाले एमसीडी के हैं, कुछ नाले हमारे हैं दिल्ली सरकार के, सब अपने अपने नालों की सफाई करें ना, एक दूसरे पे गाली गलोच ना करें।
हम्म हम्म
अगर एमसीडी का नाला ख़राब है, वहाँ पे अगर पानी भर रहा है तो वो अपनी सफाई कर दें।
लेकिन चार फीट से गहरे जो नाले हैं वो तो सब दिल्ली सरकार के अधीन आते हैं।
वही मैंने कहा कि इस बार लॉकडाउन की वजह से मार्च में जो सफाई शुरू होनी थी, लॉकडाउन की वजह से काफ़ी नालों की सफाई नहीं हो पाई। पिछले तीन साल से इसको कंट्रोल कर लिया था। पिछले तीन साल से आप उठा के देखें, कहीं भी आधे घंटे से ज़्यादा की जल भराई नहीं हो रही थी।
तो यानी कि अगले साल बस इस बार की दिक्कत है, ठीक आ जाएगा।
अगले साल सही है, फिर वापस वापस ठीक आ जाएगा, वापस ठीक आ जाएगा।
चलिए अरविंद जी, आप हमारे साथ जुड़े और इन तमाम मुद्दों, हाँ वो तो हर बार की कहानी है।
आपने मिंटो ब्रिज देखा होगा, मिंटो ब्रिज अब ठीक हो गया। अभी जो तीन दिन की बारिश है, एक बार हुआ उस दिन, उस दिन मैंने पर्सनली उसको फिर पर्सनली मॉनिटर करके उसको फिर वहाँ पे सारे पंप्स वगैरह, अभी तीन दिन से बारिश हो रही है, मिंटो ब्रिज पे कोई जल भराव नहीं हो रहा।
हाँ लेकिन अभी अभी बस, लेकिन अभी ठीक, लेकिन जो बस में आपने, आपको मालूम है हादसा हुआ है उसमें तो ड्राइवर की, वो टेम्पो की जान भी चली गई। हम्म हम्म हाँ लेकिन अब जगह बदल जाती है, प्रहलादपुर पहुंच गया है वो।
तो लगे हुए हैं हम लोग, लगे हुए हैं उसके।
चलिए लगे रहो केजरीवाल की धुन तो इतनी पसंद आई है दिल्ली की जनता को कि बार बार मौका दिया जा रहा है और यही धुन लेकर अरविंद जी अब निकल पड़े हैं पहाड़ों की ओर और, और वहां पर सत्ता का समीकरण और मुद्दे क्या कुछ बैठेंगे, उन्हें भरोसा है कि दिल्ली का मॉडल जो है वो देवभूमि में भी उन्हें आशीर्वाद दिलाएगा। हमसे बातचीत करने के लिए, हमारे साथ जुड़ने के लिए अरविंद आपका बहुत बहुत शुक्रिया।
शुक्रिया, thank you, thank you.